आम आदमी जिंदगी में एक ही बार प्रॉपर्टी खरीदता है और इसीलिए इसे जिंदगी की सबसे बड़ी शॉपिंग भी कहा जाता है। इसमें लोग अपनी जिंदगी भर की कमाई लगा देते हैं और जब डील इतनी बड़ी हो तो लोगों को इस सौदे में कई बड़ी सावधानियां बरतनी ज़रूरी हो जाती हैं। आपकी थोड़ी सी लापरवाही आपको एक फ्रॉड की तरफ धकेल सकती है। इसीलिए जब आप प्रॉपर्टी खरीद या बेच रहे हो तो सौदे में कुछ सावधानियां ज़रूर बरतें। अब मान लीजिए अगर आप प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी है आप एजेंट की मदद लें। एजेंट इसमें काफ़ी मददगार साबित हो सकता है। एजेंट प्रॉपर्टी के विज्ञापन, ग्राहक को खोजने, उसे प्रॉपर्टी दिखाने, उसे बातचीत करने, लेन देन करने में मददगार साबित हो सकते हैं। अगर आप एजेंट की मदद नहीं लेना चाहते तो आप डिजिटल तरीके से भी आगे बढ़ सकते हैं। वर्तमान में रियल एस्टेट की कई सारी वेबसाइट्स हैं जहां पर प्रॉपर्टी बेची या खरीदी जा सकती है। यहां पर आप एजेंट जैसी सुविधा दे सकते हैं। इतना ही नहीं, ये ऑनलाइन साइट्स आपको खरीद बिक्री से जुड़ी कई अन्य सुविधाएं भी प्रदान करती हैं। ये तो हुई बात खरीद बिक्री की। अब फर्जीवाड़े की बात करते हैं। प्रॉपर्टी डीलिंग से जुड़े अधिकांश फर्जीवाड़े ओनरशिप को लेकर होते हैं। कई बार जो व्यक्ति प्रॉपर्टी बेच रहा होता है उसका मालिकाना हक तक नहीं होता। ऐसे में सौदे से पहले ये चेक कर लें कि बेची जाने वाली प्रॉपर्टी कब से सेलर के कब्जे में है। इससे जुड़ी जानकारी सब रजिस्ट्रार के ऑफिस से हासिल की जा सकती है। ध्यान रहे कि संबंधित प्रॉपर्टी पर कोई अन्य अधिकार या दावा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आप प्रॉपर्टी पर लोन से जुड़ी स्थिति भी साफ कर सकते हैं। प्रॉपर्टी खरीदने से कम से कम पंद्रह दिन पहले बेहतर होगा कि सब रजिस्ट्रार के ऑफिस से एक सर्टिफिकेट ले लें। यह सर्टिफिकेट आपको बताएगा कि प्रॉपर्टी किसी भी तरीके के लोन या लोन के सभी मामलों से मुक्त है। हालांकि सर्टिफिकेट के लिए आपको पैसे देने होंगे। प्रॉपर्टी के लेन देन में सेलर को प्रॉपर्टी के राइट्स ग्राहक को ट्रांसफर करने होते हैं और इसके लिए एक सेल डीड बनानी होती है। इस डीड को रजिस्टर भी करना होता है। यह रजिस्ट्रेशन भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग तरीकों से होता है और इसके लिए सेल डीड में ये भी ध्यान रखें कि लेन देन को पूरा करने के लिए एक समय सीमा जरूर हो। उस समय सीमा के भीतर ही प्रॉपर्टी से संबंधित लेन देन का निपटारा करें। प्रॉपर्टी बेचने के लिए हाउसिंग सोसाइटी से परमिशन या नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेने में ही समझदारी है। इसके अलावा इनकम टैक्स विभाग, सिटी लैंड सीलिंग ट्रिब्यूनल या नगर पालिका से अनुमति लें। इस सेल डीड में ओनरशिप, ट्रांसफर, पेमेंट के तरीके, पैसे के आदान प्रदान, स्टाम्प ड्यूटी, मिडलमैन आदि का जानकारी होती है। और ये भी जान लें कि प्रॉपर्टी पर कोई लैंड एग्रीमेंट है या नहीं। इसके अलावा अगर प्रॉपर्टी पर कोई कर्ज है तो खरीदार ये मान लेगा कि विक्रेता सभी पे किए जाने वाले लोन, टैक्स और चार्जेस का भुगतान करेगा। इस मुद्दे को पहले ही सुलझा लें और एग्रीमेंट में भी इसका जिक्र जरूर करें। तो ये कुछ ज़रूरी बातें थी जिनका प्रॉपर्टी के लेन देन में आपको ज़रूर उपयोग करना चाहिए। ध्यान रखें कि प्रॉपर्टी की खरीद हड़बड़ी में ना हो। एजेंट अगर हड़बड़ी कर रहा है तो समझ लीजिए वो जानबूझकर गलत प्रॉपर्टी आपको थमाना चाहता है। तो संभल कर और समझदारी के साथ प्रॉपर्टी खरीदें।